नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को समझेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे आज जो मार्केट में मूवमेंट आया है तो क्या ये मूवमेंट सस्टेन करेगा ऊपर के लेवल पे या फिर हमें दोबारा से सेलिंग देखने को मिलेगी, और अगर मूवमेंट कंटिन्यू सस्टेन करता है तो नेक्स्ट टारगेट निफ्टी के लिए क्या खोलेंगे, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि जो लर्निंग ग्रुप बेसिकली स्टार्ट होने वाला है, यानी जो लर्निंग स्टार्ट होने वाली है आज रात 10 बजे यूट्यूब लाइव से स्टार्ट होगी, तो आप लोग रेडी रहिएगा। टेलीग्राम ग्रुप पे मैं अपडेट डाल दूंगा, वहाँ से आपको अपडेट मिल जाएगा। वैसे रात के 10 बजे मैं यूट्यूब पे लाइव होऊंगा। आज का दिन, कल का दिन और परसों का दिन, हम 3 दिन लर्निंग करने वाले हैं और कोशिश करेंगे ये 3 दिन में सब कुछ समझने की, ठीक है। तो आज रेडी रहिएगा, टाइम निकाल के रहिएगा, 10 बजे से स्टार्ट करेंगे और मे बी 12-1 बजे तक वो चीज़ चलेगी, ठीक है। अगर जल्दी आप लोगों को समझ में आ जाती है तो हम थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे और अगर नहीं समझ में आती है तो हम थोड़ा धीरे धीरे चलेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब बात कर लेते हैं मार्केट की। तो सबसे पहले मार्केट एट 11 में मैंने आपको एक ही पॉइंट बताया था कि मार्केट गैप अप खुला है और रेजिस्टेंस के पास ट्रेड कर रहा है, और रेजिस्टेंस वो क्या था, ये, ठीक है, 17,500 एक रेजिस्टेंस लेवल था और बैंक निफ्टी में 41,000 एक रेजिस्टेंस लेवल था। जब इसने दोनों लेवल तोड़ दिए थे, जब आपका, अ, 17,500 टूटा, तब यहाँ से एक बाइंग बनती थी। तो यहाँ से एक वन वे मूवमेंट मिला जो कि 17,580 तक का मिला था, ठीक है। उसके बाद ये एक करेक्शन आया और करेक्शन के बाद फिर आपको एक रैली देखने को मिली और निफ्टी ने अपने ऑलमोस्ट इंटरडे के सारे टारगेट हिट किए, क्योंकि 17,624 हाईएस्ट टारगेट था अगर देखा जाए तो वो सारे टारगेट इसने एक ही दिन में हिट कर दिए थे। क्योंकि अगर आप जाओगे डे चार्ट पे देखोगे तो यहाँ तक आपका ये टारगेट था, ठीक है। तो इसने सारे टारगेट एक ही बार में यहाँ पे हिट कर दिए थे 17,624 का, और इसने उसके ऊपर भी इस लेवल तक ये चला गया था। अब हमें ये समझना है कि मंडे को मार्केट कैसा रह सकता है, क्या यहाँ से ये गिरावट देखने को मिलेगी या फिर यहाँ से और एक्सटेंड होने होगा यहाँ पे मार्केट, ये चीज़ क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं हम ऑप्शन चेन डाटा पे। ऑप्शन चेन डाटा पे मैं आपको हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ कि जब भी मार्केट ट्रेंडिंग होता है तो आप नेक्स्ट लेवल पे फोकस रखा करो। नेक्स्ट लेवल पे अगर आप फोकस रखो तो डेफिनेटली आपको एक अच्छी ट्रेड ज़रूर मिलेगी। जैसे मॉर्निंग में 17,500 जब ब्रेक हुआ था तो 17,600 की पुट पर काफ़ी तेज़ी से ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा था। पहले 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, 25 लाख, 40 लाख ऐसे करके बढ़ रहा था और वहीं कॉल साइड पे एज इट इज़ जैसा टिका था वैसा का ही वैसा था। यहाँ पे 52 लाख का स्टिल अभी भी बना हुआ है, मॉर्निंग में भी इतना था, अभी भी यहाँ पे इतना है। 17,500 की कॉल से काफ़ी ज़बरदस्त शॉर्ट्स यहाँ पे कवर हुए हैं, 17,400 की कॉल से भी शॉर्ट कवर हुए हैं। पुट पे अगर देखा जाए 17,500 की पुट पे 89 लाख का ओपन इंटरेस्ट ऐड हो गया है, 17,600 की पुट पे करीब 57 लाख का ओपन इंटरेस्ट ऐड हो गया है, ठीक है।
ओपन इंटरेस्ट वाइज देखा जाए तो यहाँ पे लॉन्ग पोजीशंस बनने का ज़्यादा जिक्र हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे पुट राइटर्स तेज़ी से पुट राइटिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अगर हम यहाँ पे चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को देखते हैं तो देखो सिंपल ही चीज़ है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम मैंने यहाँ पे लगाया है। अब आपके लिए जो नेक्स्ट टारगेट खुला है वो एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, अगर आप इस लेवल के ऊपर सस्टेन करते हो, ठीक है, क्योंकि आज ऊपर तो गए लेकिन नीचे आ गए, अगर आप आज के हाई के ऊपर सस्टेन करते हो तो नेक्स्ट टारगेट आपके लिए जो ओपन होगा वो होगा आपका 17,722 और 17,722 के ऊपर की क्लोजिंग आपको पूरा एक ट्रेंड को चेंज करती हुई दिखाई दे सकती है। ये चीज़ आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। 17,700 के ऊपर की क्लोजिंग्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी निफ्टी के लिए, ठीक है। सेलिंग साइड पे आप कब बात करोगे, जब ये स्विंग टूटेगा तब आप सेलिंग की कोशिश करोगे, जो कि है 17,537 का। इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किए फिर आपके पास पूरी जगह है सेलिंग की। पहला टारगेट होगा 17,433 का और दूसरा टारगेट आपके पास है फिर ये गैप फिलिंग का 17,330 का, ठीक है। आज का जो बेसिकली मोमेंटम रहा वो कहीं ना कहीं अदानी ग्रुप में जो over the night positive deal हुई है 15,000 करोड़ की, तो उसका इफेक्ट सबसे ज़्यादा रहा, क्योंकि आज जो बैंक निफ्टी और पीएसयू बैंक्स रॉकेट बने हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो मार्केट में अभी सेलिंग चल रही थी और जो बाइंग लैक ऑफ बाइंग दिख रही थी वो आज नहीं दिख रही थी, क्योंकि, अ, ओवर the जब से बजट आया था तब से अदानी ग्रुप को लेके काफ़ी ज़्यादा चिंता थी, क्योंकि सबका एक्सपोजर था, एलआईसी का एक्सपोजर यहाँ पे, अ, पीएसयू बैंक्स का एक्सपोजर, यानी हर किसी को कुछ ना कुछ एक्सपोजर था अदानी ग्रुप में, तो वो एक प्रॉब्लम क्रिएटिंग था। बट कल जो ओवर द नाइट बेसिकली जो कल के मार्केट में जो डील हुई थी 15,000 करोड़ की, उस डील के बाद कॉन्फिडेंस बूस्टअप आया लोगों का कि कहीं ना कहीं जब इतने बड़े फंड फंड इतना पैसा डाल रहे हैं तो कहीं ना कहीं अब ये ग्रुप सस्टेन कर सकता है। बट ये मार्केट डिसाइड करेगा, ये फ्यूचर डिसाइड करेगा कि ये सस्टेन करेंगे या नहीं करेंगे। बट फिलहाल जो एक रैली बननी थी वो डेफिनेटली आज बनती हुई दिखाई दी। अदानी पोर्ट 10%, अदानी इंटरप्राइजेस 15% और बाकी 5-5% सारे स्टॉक्स हरे निशान में जाके बंद हुए हैं। बट मेरा ओपिनियन यही है कि इनसे दूर ही रहिएगा, वो ज़्यादा बेस्ट है। हो सकता है आप दोबारा से ट्रैप हो जाओ, ठीक है। तो निफ्टी के लिए आपका ये व्यू क्लियरली समझ में आ गया होगा। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो बैंक निफ्टी के लिए अब आपको यही ट्रेंड लाइन पे फोकस करना है। ये ट्रेंड लाइन आपका लाइफ टाइम हाई से लेके इस तरीके से फॉलो अप कर रही है और कहीं ना कहीं ये चालीस हज़ार के आस, बयालीस हज़ार के आसपास दोबारा से टच कर सकती है। तो बयालीस हज़ार के आसपास आपको क्या करना है, सिंपल सी चीज़ है, आपको सेल की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। बट अभी दूर है, ऐसा नहीं है पास है, 700-800 पॉइंट दूर है। तो अगर मंडे गैप अप खुल जाता है, मान लो 200-300 पॉइंट गैप अप खुल गया, तो फिर आपको वहाँ पे सेलिंग अपॉर्चुनिटी ज़रूर ढूंढनी चाहिए। 15 मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर देखें तो यहाँ पे आपको इस लो के नीचे जैसे ट्रेड करना स्टार्ट करता है इकतालीस हज़ार एक सौ साठ, आपको बैंक निफ्टी को शॉर्ट करना है। पहला टारगेट आपके पास है इकतालीस हज़ार और इकतालीस हज़ार ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट आपके पास है सीधा सीधा चालीस हज़ार सात सौ पचास का। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। और अगर अपने हाई के ऊपर निकलता है, आज इकतालीस हज़ार तीन सौ पचासी के ऊपर निकलता है तो फिर ये जो नेक्स्ट टारगेट इसके लिए खुलेगा वो खुलेगा इकतालीस हज़ार सात सौ पचास का। इतना आपको यहाँ पे ये लेवल सारे पता होने चाहिए, ठीक है। नीचे सेलिंग तभी करना जब ये इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर दे, क्योंकि ये अब तक ये लेवल नहीं टूटेगा तब तक मोमेंटम जो होगा वो थोड़ा सा पॉजिटिव ही चलेगा, क्योंकि यहाँ से अगर बाइंग आ गई तो हो सकता है दोबारा से इकतालीस हज़ार पाँच सौ या इकतालीस हज़ार सात सौ पचास तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। जो कल जो सेंटीमेंट था, आज वो सेंटीमेंट इम्प्रूव होने का जो सबसे बड़ा रीज़न रहा है वो यही रहा है कि अदानी ग्रुप की जो पॉजिटिव न्यूज़ आई है उसकी वजह से पूरा सेंटीमेंट थोड़ा सा मार्केट का चेंज होता हुआ दिखाई दिया है। और जैसा कि एफ आई एस की लॉन्ग पोजीशन इतनी इतनी खास है नहीं, क्योंकि पंद्रह परसेंट की लॉन्ग पोजीशन है तो जाहिर सी बात है तो इंडेक्स में इतना ज़्यादा सेलिंग प्रेशर नहीं है, बट फिर भी जो स्टॉक्स बेचे जा रहे थे कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा थमेंगे, ठीक है। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं, क्योंकि ओवर द नाइट इनमें भी बाउंस बैक देखने को मिला था। तो करंटली डाउ फ्यूचर साठ पॉइंट ऊपर, नैस्डैक फ्यूचर चालीस पॉइंट ऊपर और यूरोपियन मार्केट एक एक परसेंट ऊपर कामकाज कर रहा है। और डैक्स की तो मैं आपको हमेशा एक एग्जांपल दे रहा हूँ, क्योंकि यही एक इंडेक्स है जो मुझे लगता है नया लाइफ टाइम हाई बनाने के लिए तैयार हो रहा है, क्योंकि अब ये इस रेंज का ब्रेकआउट देगा तो नया लाइफ टाइम हाई लगेगा, तो नया लाइफ टाइम हाई लगेगा तो यूएस मार्केट भी इनको देखते देखते कहीं ना कहीं नए लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ सकते हैं। जो इन्फ्लेशन का जो जिटर आया था बीच में पिछले एक दो हफ्ते का, वो थोड़ा सा अब कूल डाउन होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। आपको ज़्यादा मार्केट में है नहीं बताने के लिए, तो इतना आप क्लियरली समझ लीजिए कि हमारे पास जो मंडे जो बेसिकली ग्लोबल क्यूज़ आएंगे वो थोड़े से पॉजिटिव ही आएंगे, क्योंकि कल एक बाउंस बैक देखने को मिला है स्ट्रॉन्ग, तो वो बाउंस बैक हो सकता है थोड़ा सा सस्टेन करे। तो हमारे पास अब हमें ये देखना चाहिए कि कोई भी डिप अराउंड सत्रह हज़ार पाँच सौ तक की आती है या फिर पाँच सौ सैंतीस तक की आती है तो हमें थोड़ा सा बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए, ठीक है। और सत्रह पाँच सौ के ऊपर क्लोज हुआ है, क्योंकि अभी तक सत्रह पाँच सौ के ऊपर क्लोज नहीं हो पा रहा था, बट आज सक्सेसफुली क्लोज हुआ है, सस्टेन करने लग गया है, तो जाहिर सी बात है फिर आपके लिए ऊपर से यहाँ तक के टारगेट ओपन होने चाहिए सत्रह हज़ार आठ सौ तक के। तो एक बार यहाँ तक ज़रूर जाना चाहिए, सत्रह हज़ार आठ सौ जाता है देन हम वहाँ पे सेलिंग सेलिंग का प्लान ज़रूर ढूंढेंगे, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेकर आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।